कर दो अधर में बनाना जारी हूं अर्वी की सब्जी यह हमने पाउकलो अर्वी ले लिया है इनको अच्छे से के भी बनाते हैं पर मैं इस तराके से बनाती हूं मुझे इसी तरीकी की पसंद है ये एक अज़ी हुआ है इसको हमने छील के काट लिया है अच्छे से धोली है मसाले के लिए लिए है हमने ये दो बड़े टमाटर दो मेडियम सैज के प्याट अवH 810 लचसनफी उसका ने में यह अद्रक इसको हमने चील कर अच्छे से इसलिया है यह हरा दनिया के लिए कि और यह हमारा तड़के का सामान यह हींग यह अजवाइन यह मेथी दाना और हमने गैस पर रख दिया है तेल पहले से गरम होने के लिए तो अभी इसमें हम डाल देंगे यह अर्भी इसको हम करेंगे लाइज गोल्डन ब्राउन इसके बाद हम इसमें चड़का देंगे हमारी एर भी थोड़ा प्राई हो चुकी है अभी हम इसको निकाल लेंगे बड़तल में इसके बाद हम करेंगे चड़के की तयारी तो हमने यह सारी हर्भी निकाल ली है एक बर्तन में तो अभी हम करेंगे तड़के की तयारी तो हमने जो यह हींग अजवाइन और मैथी दाना लिया है इसको हम कड़ाई में डाल देंगे और फिर उसके बाद हम डालेंगे प्याज इसमें लैसुन लैसुन थोड़ा सा लाल होगा तो हम इसमें डालेंगे अब रख देखिए हमारा लैसुन लाल हो चुका है तब यह इसमें हम डाल देंगे अब रख को हलका सा फ्राई करेंगे इसके बाद डाल देंगे हम इसमें प्याज प्याज को बूल्दन ब्राउन करेंगे तो देखिए हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है तो इसमें हम डाल देंगे यह टमाटर तरीके के तो हम इसमें डाल दिये हैं यह टमाटर अभी हम अपने यह मसाले डालेंगे इसमें हमने एक छोटा चम्मच हल्डी लिया है एक छोटा चम्मच लाल मिच बाउडर लिया है रेड़ चम्मच दनिया लिया है और यह स्वात के अनुसान नमक लिया है अब हम यह सारे मसाले इसमें डाल देंगे अब इसमें डाल देंगे हम आदे गिलास करीब पानी इसको ढखन ढखन कर पकाएंगे ताकि इसका मसाला बन जाए अच्छे से तमाडर गल जाएंगे इसके बाद में हम डालेंगे अरभी तो अब हम धक्कन अटाकर देखेंगे कि हमारा मसाला कितना पक गया है देखिए कापी हल्टक पक चुका है हमारा मसाला तो इस तरीके से पकाएंगे अच्छे से ताकि यह टमाटर हमारे अच्छे से गल जाएं इसमें मिल्ट हो जाएं इस तरीके से और इसको ऐसे ही तो अभी हम डाल लेंगे इसमें थोड़ा पानी तो थोड़ा साही आधी जिलाज से भी कम डाल दिया है मैंने इसमें पानी और अभी हम इसको ढ़क कर अधी पकाएंगे इसको ड़क दिया है अधी इसको हम लो फ्लेम में पकाएंगे अधी से चार मिनिट तो अभी हम ढटा कर देखेंगे सब्जी हमारी देखें कितनी अच्छी कितनी कलर फूर निकाल लेंगे एक बढ़कन में सब्जी डालेंगे इसमें इसको मिक्स करेंगे अच्छे से अभी हम निकालेंगे इसको एक बड़तन में तो देखिए हमारी सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में और कमें करकर हमें जरूर बताइए एक बर बना करके हमारी इस रेसिपी आपको कैसी लगी है मिलती हूं अगली किसी ऐसी ही रेसिपी के साथ तब तक के लिए अधा हाफिज नमस्ते सच्छिय काल बाई